So welcome back to the channel guys आप लोग देख रहे हो मोटर बुल का एक और वीडियो और वीडियो में भाई आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं अभी आया हुआ हूँ भाई महिंद्रा शोरूम देहरादून में और यहाँ पे मेरे को बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियाँ देखने को मिल रही हैं। डब्ल्यू फोर वेरियंट की जो वीडियो है आप लोगों के साथ डिस्कस कर दी है मैंने। अब बात करते हैं डब्ल्यू सिक्स यानी कि डब्ल्यू फोर के बाद डब्ल्यू सिक्स ही आता है एक्स यू वी थ्री में, यानी कि एक्स यू वी थ्री की बात कर रहे हैं भाई, मैंने बताया नहीं, लेकिन इसमें डब्ल्यू सिक्स की बात कर रहे हैं, क्या मिल जाता है क्या नहीं मिल जाता है सब बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं गाड़ी दिखा दूँ आप लोगों को, ऐसी दिखती है भाई अपनी W four variant Mahindra X U V three double O की। भाई बहुत बढ़िया लग रही है मेरे को लिटरली, गाड़ी में जो फील है, अंदाज है, नेक्स्ट लेवल का है। तो देखो भाई, अगर आप डब्ल्यू फोर से सेटिस्फाई नहीं हो रहे हो तो आप डब्ल्यू सिक्स परचेज करो यार, पेट्रोल डीजल दोनों में आ जाती है, फीचर कमाल के मिल जाते हैं, नया क्या है पुराना क्या है सब बात करते हैं। डब्ल्यू फोर से क्या आपको एक्स्ट्रा इस गाड़ी में मिल जाता है, यानी कि वेरिएंट चेंज करने के बाद डब्ल्यू सिक्स में कन्वर्ट करने के बाद आपको क्या मिल जाता है वो भी बात करेंगे। सबसे पहले की पे चलते हैं, वहां से बात करते हैं क्या कुछ आप लोगों को इस गाड़ी में मिल जाता है। सो भाई मैं जैसे ही यहाँ पे आता हूँ तो यहाँ पे मेरे को भाई हेलोजन लाइटिंग का सेटअप देखने को मिलता है। हेडलाइट पे यहाँ पे मेरे को किसी भी तरीके का प्रोजेक्टर देखने को मिलता है। डब्ल्यू सिक्स में भी साइड इंडिकेटर आप देख पा रहे हो, फॉग लैम्प मिसिंग है ऑलवेज डब्ल्यू फोर की तरह ही। बॉडी कलर बम्पर के साथ ब्लैक कलर यहाँ पे ऐड किया गया है। यहाँ पे ग्रिल में भी काम किया गया है, सिल्वर कलर आप लोगों को जो ग्लॉस में है वो यहाँ पे इंसर्ट किया, मैंने डब्ल्यू फोर में भी बात करी थी। और जो ये डॉट्स हैं वो भी आप लोगों को सिल्वर कलर में इंसर्ट देखने को मिलता है। बात करते हैं यहाँ पे तो महिंद्रा का आप लोगों को चमकदार नया लोगो देखने को मिलता है जो क्रोम फिनिश में है। बात करते हैं फ्रंट से, किसी भी तरीके का पार्किंग सेंसर इसमें ऐड नहीं किया है कंपनी ने। देखो यार गाड़ी बहुत बढ़िया है, सौ फोर मीटर में जो इस गाड़ी का दम है और मार्केट में जो इस गाड़ी का कमाल है वो नेक्स्ट लेवल का है। हाँ फेस लिफ्ट भी इस गाड़ी का आने वाला है, लेकिन यार उसका वेट मत कीजिए, इस गाड़ी को अपना बनाइए, अभी बुक कर लीजिए, लेकिन फेस लिफ्ट आएगा, प्राइस भी बढ़ेंगे, वो एक नई बात है। अब साइड से बताता हूँ मैं कैसी लगती है, तो साइड से कुछ ऐसी दिखेगी भाई आप लोगों को ये गाड़ी, देख पा रहे होंगे आप लोग, पूरा का पूरा जो साइड लुक है ऐसा कुछ लगता है। अगर टायर पे आता हूँ मैं यहाँ पे तो आप लोगों को two fifteen sixty five R sixteen same जो आप लोगों को टायर प्रोफाइल डब्ल्यू फोर में मिलती है वही टायर प्रोफाइल आपको यहाँ पे भी देखने को मिलती है। ये इसके भाई व्हील्स कैप हैं, यहाँ पे आप लोगों को स्टील रिम देखने को मिलता है, लेकिन ब्लैक आप लोगों को यहाँ पे कलर देखने को मिलेगा, वहाँ पे सिल्वर कलर आप लोगों को देखने को मिला, मिला था। अगर बात करते हैं साइड इंडिकेटर की तो फेंडर पे देखने को मिलता है, ओ आर बी एम पे मिसिंग मिलेगा आप लोगों को डब्ल्यू सिक्स में भी। सेम आप लोगों को साइड से भी इसकी लुक देखने को मिलती है जो डब्ल्यू फोर वेरिएंट में आप लोगों ने देखी थी। अब भाई साइड प्रोफाइल कुछ ऐसा है इस गाड़ी का, बड़ा दमदार साइड प्रोफाइल है यार। बॉडी कलर आप लोगों को यहाँ पे हैंडल देखने को मिलते हैं, इस तरह भी बॉडी कलर हैंडल दो दो आप लोगों को यहाँ पे मिरर सेक्शन देखने को मिलता है, क्वार्टर ग्लास मिसिंग है, यहाँ पे आप लोगों को ग्लॉस ब्लैक फिनिश देखने को मिलेगा। पीछे अगर बात करते हैं तो वाइपर डिफॉगर मिसिंग है गाड़ी में, हाई माउंट स्टॉप लैंप आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर बात करते हैं इस तरफ तो सी शेप में आप लोगों को इसकी जो टेल लैंप है वो देखने को मिलते हैं, एलईडी है, हेलोजन भी है, दोनों के कॉम्बिनेशन में आपको ये देखने को मिलता है। अगेन बात करते हैं महिंद्रा का चमकदार लोगो एक्स यू वी हंड्रेड की ब्रांडिंग बात करते हैं इसके बूट को खोल करके तो यहाँ पे भाई बूट स्पेस में थोड़ा सा आप खुश नहीं होंगे। 60 टू 40 के रेशियो में आप सीट को स्प्लिट कर सकते हो। ऑलवेज बेस वेरिएंट से ये फीचर आपको मिल जाता है स्टैंडर्ड वो उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है भाई। सो आप लोगों को देख पा रहे हो बूट स्पेस आपको स्क्रीन पर विजिबल हो रहा होगा, क्या बूट स्पेस आपको इस गाड़ी में मिल जाएगा। दिखता है भाई इसका बैक प्रोफ़ाइल देख सकते हो आप कितना सेक्सी लग रहा है। एक नई चीज़ जो एक सब फोर मीटर एसयूवी या एसयूवी वाली गाड़ियों में होना चाहिए, वो है भाई ये चीज़। आप देख पा रहे हो, यहाँ पे आप लोगों को जो रूफ पे ये चीज़ मिल रही है ना भाई, ये लिटरली काम की चीज़ है। यानी कि रूफ रेल अगर आप लोगों में से फिफ्टी के का वेट कैपेसिटी है इस रूफ रेल की, यानी कि फंक्शनल भी रहने वाली है ये। अगर बात करते हैं इस तरफ़ तो आपको कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी। एक नया एड ऑन जो डब्ल्यू फोर से डब्ल्यू सिक्स में जाने पे आप लोगों को मिल जाता है, वो है भाई इसमें आप लोगों को म्यूज़िक सिस्टम विद आपको फोर स्पीकर दो ट्विटर का सेटअप देखने को मिलता है। लिटरली ये थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा देने पे आप लोगों को मिल जाती हैं चीज़ें। एक अच्छी बात है तो डब्ल्यू फोर से डब्ल्यू सिक्स पे आप शिफ्ट ज़रूर हो सकते हो। चारों पावर विंडो अगर बात करते हैं इस तरफ़ ओ को एडजस्ट करने का इलेक्ट्रॉनिक स्विच दिया गया है आप लोगों को। यहाँ पे हैंडल आप लोगों को ब्लैक कलर में देखने को मिलता है। यहाँ पे पूरा हार्ड टच प्लास्टिक मटीरियल है, सॉफ्ट टच कहीं भी यूज़ नहीं किया है। यहाँ पे आप लोग बॉटल होल्डर कुछ स्पेस देख पा रहे हो। बात करते हैं इस तरफ़ हाइट एडजस्ट करने का जो फीचर है, यहाँ पे भी मुझे मिसिंग नज़र आ रहा है भाई, देख सकते हो हाइट एडजस्ट आप यहाँ पे भी नहीं कर पाओगे। यहाँ से आप फ्यूल गेज खोल सकते हो, यहाँ से भाई अपना बोनट खोल सकते हो। इस तरफ़ मैनुअल ट्रांसमिशन है तो आपको दिख रही है पैडल्स। यहाँ पे अगर बात करते हैं तो आइडल स्टार्ट एंड स्टॉप का स्विच देखने को मिलता है, हेडलाइट लेवलर। अब बात करते हैं यहाँ पे आप लोगों को हेडलाइट रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिलते हैं। अगेन अगर इस तरफ़ मैं जाता हूँ तो वाइपर रिलेटेड कंट्रोल आपको गाड़ी में यहाँ पे देखने को मिलेंगे। म्यूज़िक सिस्टम आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें छोटी सी स्क्रीन भी दी गई है। यहाँ पे मैनुअल एसी देखने को मिलता है आप लोगों को। ऑटोमेटिक का ऑप्शन यहाँ पे कंपनी आपको अवेलेबल नहीं करवाती है, ठीक है। अब बात करते हैं सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में गाड़ी देख रहे हो आप। यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं तो आप लोगों को भाई पार्किंग ब्रेक देखने को मिलता है। यहाँ पे एक चीज़ और एड ऑन हो गई है, वह है यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और ऑक्स की आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है। यहाँ ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको देखने को मिलता है। अगेन अगर बात करता हूँ इस गाड़ी में बैठ करके जो फील है वो कैसा है, और की को हाथ में लेते ही जो फील आता है ना यार महिंद्रा की गाड़ियों में, लिटरली कमाल का है। अब मैं थोड़ा सा की लगा करके आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैंने की लगाई है, गाड़ी को ऑन किया है। मैं पावर जो विंडो है इसकी सारी की सारी बंद कर देता हूँ ताकि नॉइस बाहर से अंदर ना आ पाए, ठीक है। इसे भाई कर देते हैं म्यूट। अब बात करता हूँ गाड़ी में बैठ करके आप लोगों से। यहाँ पे आप लोगों को पूरा सेटअप दिख रहा है, म्यूजिक सिस्टम रिलेटेड एक नई चीज़ जो इंट्रोड्यूस करी है। बाकी एमआईडी आप देख सकते हो, टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, बीच में छोटी सी एमआईडी, इसमें कमाल के फीचर आप लोगों को अवेलेबल करवाती है महिंद्रा। हॉर्न की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, महिंद्रा का नया लोगो जो क्रोम फिनिश में है, एयरबैग की ब्रांडिंग, एयरबैग की बैजिंग दोनों तरफ देखने को मिलती है, यानी ड्यूअल एयरबैग आपको गाड़ी में बेसिकली देखने को मिलते हैं। बात करते हैं आईआरवीएम की, तो यहाँ पे आप लोगों को भाई आईआरवीएम जो है वो मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। इस तरफ हार्ड टच है, हार्ड टच है, पूरे में हार्ड टच आपको देखने को मिलता है। अगेन ग्लव बॉक्स यहाँ पे देखने को मिलता है, कुछ स्पेस देखने को मिलता है।
अगर बात करता हूँ इस तरफ़ भी आपको स्पेस देखने को मिलेगा। मोबाइल आप यहाँ पे भी रख सकते हो, यहाँ पे भी रख सकते हो। गियर नॉब ये है। प्रीमियम लुक आपको ये गियर नॉब प्रीमियम फील करवाता है। यहाँ पे कप होल्डर ही कह सकते हो, थोड़ा सा स्पेस दिया गया। आर्मरेस्ट मिसिंग है गाड़ी में, पीछे भी एसी वेंट नहीं मिलता आप लोगों को। अगर सीटिंग की बात करते हो तो सीटों की क्वालिटी ओके है, जो आपको डब्ल्यू फोर में देखने को मिली थी वही यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। हाँ, स्पीकर और ट्विटर का सेटअप यहाँ पे जरूर देखने को मिलता है, एक नई चीज एड ऑन जो हुई है इस गाड़ी में म्यूजिक सिस्टम के साथ। अब बात करते हैं लाइटिंग, यहाँ पे भाई आप लोगों को जो है यहाँ देखने को मिलती है। इस तरफ आप लोग लाइटिंग जो हेलोजन अगेन आप लोगों की रहने वाली है, देख सकते हो आप लोग। अगेन अगर बात करता हूँ मैं इस गाड़ी में सनग्लास होल्डर है। अगर बात करते हैं इस तरह भाई टिकट होल्डर की ड्राइवर साइड, तो विदाउट मिरर विदाउट लाइटिंग के साथ है, लेकिन यहाँ पे वैनिटी मिरर आप लोगों को दिया गया विद लाइटिंग एयरबैग की बैजिंग के साथ। अगर बात करते हैं नया क्या इस गाड़ी में है जो मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है वो है भाई, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, वो है भाई ये, ठीक है। यहाँ पे भी यानी कि डब्ल्यू सिक्स वेरियंट में भी आप लोगों को सनरूफ के लिए ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पे भी आप लोगों को कंपनी सनरूफ प्रोवाइड करा देती है, लेकिन चलती गाड़ी सनरूफ से बाहर निकलना आप लोगों के लिए खतरा हो सकता है, तो प्लीज़ ऐसा ना करें भाई। अब बात करते हैं गाड़ी में भाई मेरे को ओके रिपोर्ट लग रहा है सब कुछ। ये गाड़ी जो मैं आपको डब्ल्यू सिक्स वेरिएंट दिखा पा रहा हूँ, पेट्रोल में ही आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो सब कुछ जो फीचर है। प्राइस की भी बात करते हैं, वहाँ पे भी आएंगे। ट्रैक्शन कंट्रोल, ईएसपी जैसे फीचर मेरे को मिसिंग इस गाड़ी में नजर आ रहे हैं, जो कि नहीं होने चाहिए थे, होना चाहिए था इस गाड़ी में भी। देखो यार, आप एक सब फोर मीटर जो कंप्लीट सब फोर मीटर जैसे मैं कह सकता हूँ, ऐसी गाड़ी ड्राइव कर रहे हो तो खतरा बना हुआ रहता है। वहां पे जो एक तरीके से ईएसपी होता है या ट्रैक्शन कंट्रोल होता है, दोनों आपको एक बेटर ड्राइवेबिलिटी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो वो होने चाहिए थे, है नहीं तो क्या कर सकते हैं भाई, ठीक है। अब चलते हैं पीछे वाली सीट पे गाड़ी के, वहां चल करके बात करते हैं क्या कुछ आपको मिल जाता है। अब जैसे मैं पीछे वाली यानी कि रो पे आया हूँ, यहाँ पे पूरा हार्ड टच मटेरियल से बना हुआ डोर मेरे को दिखेगा, यहाँ पावर विंडो का स्विच दिखेगा। यहाँ अगर बात करता हूँ ना मैं, तो हैंडल ब्लैक्ड आउट मिलता है, कुछ स्पेस मिलता है, पूरा हार्ड टच है। यहाँ पे बॉटल होल्डर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इस तरफ बात करते हैं कुछ स्पेस है। यहाँ पे सीट पे जैसे मैं बैठता हूँ तो भाई लिटरली बहुत अच्छा फील करवा रही है ये सीट है मेरे को। जैसे मैं बैठा हूँ ना, मेरे को इन्हेंसमेंट मिल रही है सीट की क्वालिटी में, जो एक तरीके से कहते हैं ना कि महिंद्रा से उम्मीदें नहीं होती हैं ऐसे काम की, लेकिन टाटा और महिंद्रा जो काम करता है वो बेटर है। टाटा से तो यार देखो हजार गुना बेहतर गाड़ियां बना रहा है महिंद्रा। स्कॉर्पियो ले लो, स्कॉर्पियो भाई बिग डैडी जैसी गाड़ियां देख लो आप, यहाँ पे बहुत चीज़ें आप लोगों को ऐसी मिलेंगी जिसमें आपको लगेगा लिटरली कि ये गाड़ी लेने लायक है। अब बात करते हैं लाइटिंग, यहाँ पे भी हेलोजन देखने को मिलती है आप लोगों को। अगेन इस तरफ बात करते हैं तो भाई तीन लोग आराम से इस गाड़ी में बैठ करके एंजॉय कर सकते हैं पूरी जर्नी को। अब मैं आप लोगों को हेडरूम भी दिखा देता हूँ इस गाड़ी की कितनी मिल जाती है, तो देख सकते हो आप लोग यहाँ पे जो मेरा हेडरूम है ठीक ठाक मेरे को प्रोवाइड कर रही है भाई ये गाड़ी। अगर मैं बात करूँ, अगर मुझसे ज़्यादा हाइट वाले भी लोग हैं तो आराम से एंजॉय कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हैंडल यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, अगेन आगे भी आप लोगों को हैंडल देखने को मिलेगा। इस तरफ आपको हैंडल मिसिंग देखने को मिलता है। ऑल ओवर गाड़ी में बहुत बेटर है, कोई दिक्कत नहीं है। हाइट एडजस्ट हो जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता। यहाँ पे सीट बेल्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो इधर आप लोग भाई driver and co driver side अपनी सीट बेल्ट जो आपकी है उसे एडजस्ट कर सकते हो। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे आगे, और पीछे भी आपको डब्ल्यू सिक्स वेरिएंट में एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं बोथ साइड, ठीक है। तीन तीन नहीं है, दो ही है आप लोगों के पास, एंड तीन तीन आप लोगों को यहाँ पे सीट बेल्ट देखने को मिलती है, जो कि अगेन इसे एक सेफ्टी वाइज भी बेटर बनाता है, ठीक है। अब मैं गाड़ी के बाहर जा करके आप लोगों के साथ प्राइस डिस्कस करता हूँ। सारी बात मैंने गाड़ी की कर दी है, कैसी लगती है, क्या है, क्या नहीं है, क्या आता है, क्या नहीं आता है। लेकिन एक चीज़ जो बहुत सही है यार, देखो हम लोग क्या करते हैं, अपने पैसे ऐसी कंपनीज़ को दे देते हैं, यानी कि जिसमें ना तो भाई हम लोगों को प्रीमियमनेस मिल पाता है, ना ही हम लोगों को एक बेटर ड्राइवेबिलिटी मिल पाती है, और ना ही हम लोगों को एक बेटर क्वालिटी मिल पाती है। यानी कि सेफ्टी के बिहाफ से भी भाई देखो बहुत सी कोरियन और जापानीज़ कंपनियाँ इंडिया में राज कर रही हैं, लेकिन ये वहीं महिंद्रा और टाटा जैसी कंपनियाँ जो काम कर रही हैं, हमें इन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए भाई, ऐसे काम के लिए और ऐसी गाड़ियाँ बनाने के लिए, ठीक है। तो कैसी लगी आप लोगों को वीडियो भाई कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, लेकिन उससे पहले भाई प्राइस जरूर इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ मैं इस गाड़ी की आप लोगों के सामने। इसकी प्राइस की बात करते हैं, पेट्रोल में इस गाड़ी को मैं सूट कर रहा हूँ, तो भाई देखिए तो नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये एक्स शोरूम प्राइस में आप इस गाड़ी को अपना बना सकते हो। अगर ऑन रोड प्राइस की बात करते हो डब्ल्यू सिक्स वेरिएंट की, तो ग्यारह लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ बीस रुपये ऑन रोड प्राइस इस गाड़ी का रहने वाला है देहरादून महिंद्रा में भाई। तो आइए गाड़ी बुक करवाइए और अपने घर लेकर के जाइए। प्राइस काफ़ी अट्रैक्टिव है। अगर बात करते हैं इस गाड़ी की भाई, तो लिटरली एक सब फोर मीटर कहलाने लायक ये गाड़ी है। अब तो इसका फेस लिफ्ट आने वाला है, तो आप लोग फेस लिफ्ट से पहले गाड़ी ले लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा भाई, क्योंकि प्राइस इंक्रीज हो जाते हैं। तो कैसी लगी आप लोगों को वीडियो, कमेंट करना, सब्सक्राइब करो चैनल को, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.